हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, निफ्टी 50 काफी पॉजिटिव दिखाई दिया और एक मजबूत स्ट्रेंथ पकड़ता हुआ दिखाई दिया as compare to bank Nifty. आइए अब हम डिस्कशन करते हैं बैंक निफ्टी के बारे में कि कल को आपको किस तरीके से तैयार रहना चाहिए या किस थॉट प्रोसेस के साथ आपको जाना चाहिए, उस सिचुएशन को थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं। आइए अब हम यहाँ पे सिचुएशन समझने की कोशिश करते हैं। पहले मैं आपके साथ डिस्कस कर दूं क्या-क्या डिस्कशन होने वाला है। लॉजिक भी हम इसी वीडियो में डिस्कशन करेंगे और एनालिसिस भी फिर से पहले वाले ही उस पे आ जाते हैं, क्योंकि काफ़ी लोगों के कमेंट आए कि पहले ही बेहतर था। तो यहाँ पे आप देखेंगे, पहले हम समझेंगे लॉजिक कि आज की ट्रेड के पीछे क्या-क्या लॉजिक हो सकते थे, उनका डिस्कशन करेंगे। फिर हम वन डे के टाइम फ्रेम पे देखेंगे कुछ चीज़ें, और सबसे ज़रूरी चीज़ हम 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे इस वाले जोन को थोड़ा सा डिटेल में समझेंगे। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूं? क्योंकि लास्ट टाइम आपने देखा था, मैंने इसका डिस्कशन किया होगा, 18 को यहाँ सपोर्ट बना, दो बार बना, 19 को भी यहाँ पे सपोर्ट बना, 20 को भी इस जोन में सपोर्ट बना, 23 को भी मार्केट ने इस जोन की रेस्पेक्ट करी, और आज 24 को भी मार्केट ने इसी जोन पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करके आपको एक रिवर्सल दिखाया। यानी कि जो पहले एक मजबूत सपोर्ट जोन बना हुआ था, फिर से ध्यान से समझो, जो पहले एक मजबूत सपोर्ट जोन बना हुआ था, ब्रेकडाउन मिला उसका, तो उसकी रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। ये मैंने आपके साथ डिस्कस किया हुआ है। तो यहाँ पे आप देखेंगे मार्केट बार-बार सपोर्ट की तरह एक्ट कर रहा था, इसका ब्रेकडाउन मिला तो अब ये रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करा, यानी कि अगर कल पॉजिटिव मोमेंटम आता है तो ये वाला जोन आपके लिए काफी बड़ा रोल प्ले करने वाला है कि मार्केट यहाँ से ब्रेकआउट दे के ऊपर निकलता है या फिर रिवर्सल देता है। इसका डिस्कशन हम बाद में करेंगे जब 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आएंगे। फिलहाल हम लॉजिक की तरफ चलते हैं और यहाँ पे लॉजिक को समझने की कोशिश करते हैं, थोड़ा सा डिटेल में लॉजिक को समझ लेते हैं पहले। अगर आप लॉजिक में नजर डालेंगे, सबसे पहली चीज आपको एक काफी बड़ी कैंडल देखने को मिल रही है, यानी कि बड़ी ग्रीन कैंडल, बड़ी रेड कैंडल, बड़ी गैप अप ओपनिंग, बड़ी गैप डाउन ओपनिंग। इन चारों चीजों से दूर रहने में ही फायदा है, क्योंकि ये एक तरह की चलती ट्रेन होती है और चलती ट्रेन में सीधे नहीं घुसा जाता। जब तक ट्रेन प्लेटफॉर्म पे आपके लिए इंतजार न कर रही हो तब तक उस ट्रेन में घुसना सही नहीं रहता। तो आपको ट्रेन का इंतजार करना था। यहाँ पे आप देखेंगे काफी बड़ा आपको एक मोमेंटम देखने को मिला, एक रिकवरी देखने को मिली। उससे पहले दिन आपको एक काफी बेहतरीन डाउनफॉल मार्केट में देखने को मिला था। तो आपके लिए जो जरूरी था, आपके लिए जरूरी ये था कि मार्केट, क्योंकि अगर मार्केट देखो यहां से पॉजिटिव अगर हो रहा है, पहली बात इसने बड़ी कैंडल बना दी, दूसरी बात, मार्केट ने यहाँ पे आपका क्या है, प्रीवियस डे क्लोजिंग है, यहाँ पे क्या है, प्रीवियस डे लो है, एक प्रीवियस डे लो यहाँ पे, यहाँ पे प्रीवियस डे क्लोजिंग है, साथ के साथ यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट जोन है। कौन सा इंपॉर्टेंट जोन है, 45,000 का राउंड लेवल, यानी कि यहाँ पे तीन तीन रेजिस्टेंस पड़े हुए हैं। तो जब तक मार्केट इन्हें नहीं निकालने वाला तब तक तो पॉजिटिव साइड सोचा ही नहीं जा सकता। भाई मार्केट यहाँ पे कुछ भी करता रहे, भाई पहली बात बड़ी ग्रीन कैंडल बन चुके हैं, एक बड़ी कैंडल मार्केट ने बना दी है, तो इसका मतलब मार्केट से दूर रहना है कि जब तक ये ट्रेन पूरी तरीके से प्लेटफॉर्म पे नहीं रुकती। पहली ये चीज ध्यान रखनी है। इस वाली कैंडल पे आप फोकस करेंगे, इसने रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया है 45,000 पे भी और साथ के साथ प्रीवियस डे क्लोजिंग पे भी, और ये सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दिया है प्रीवियस डे लो पे। तो यानी कि इसने ये तो बता दिया था कि आपको प्रीवियस डे लो का ब्रेकआउट मिल चुका है, लेकिन तब भी पॉजिटिव साइड का इंडिकेशन नहीं मिला। क्यों नहीं मिला? क्योंकि ऊपर अभी भी दो दो रेजिस्टेंस बैठे हुए हैं। एक कौन सा, एक 45,000 वाला रेजिस्टेंस बैठा हुआ है, दूसरा क्या है, यहाँ पे प्रीवियस डे क्लोजिंग भी बैठा हुआ है। जब तक इन दोनों का भी ब्रेकआउट नहीं मिलता तब तक पॉजिटिव साइड कुछ भी नहीं सोचा जा सकता। फिर अगर आप इस वाले कैंडल पे फोकस करोगे, इनका आपको ब्रेकआउट भी मिला, फॉलोअर कैंडल भी देखने को मिली, तो यहाँ से आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी हो सकती थी, मार्केट में एक मोमेंटम देखा जा सकता था। चीजें क्लियर होगी, लेकिन प्रॉपर स्टॉप लॉस को फॉलो करते हुए। अब यहाँ पे मार्केट ने, अगर मार्केट यहीं से इसी बीच अगर साइडवेज होने की कोशिश करता है, एक और चीज हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। अगर मार्केट, क्योंकि ऊपर तीन तीन रेजिस्टेंस थे, बाई चांस मार्केट यहीं पे साइडवेज हो जाता तो क्या नेगेटिव साइड बैठते? बिल्कुल भी नहीं बैठते, क्योंकि फिर से वही बात आती है कि बड़ी कैंडल बन रही है, या तो इस वाले जोन में कोई सा ना कोई सा पैटर्न क्रिएट होता, बेयरिश पैटर्न क्रिएट हो, जो मैंने आपको चार पैटर्न बताए हुए हैं, ट्रायंगल वाले पैटर्न, ट्रेंड लाइन से मिलकर बने हुए पैटर्न और पैरेलल पैटर्न, उन पैटर्न में से कोई सा भी पैटर्न मिलता, ब्रेकडाउन मिलता, तो हम कहीं ना कहीं ट्रेडिंग डे लो को अप्रोच करने की कोशिश करते हैं। समझ में आ रही है चीजें, क्लियर हो रही है, कोई भी कंफ्यूजन नहीं है ना। अब यहाँ पे एक चीज और क्रिएट करने की कोशिश करिए मार्केट ने, अगर आपने ध्यान से दिया हो, यहाँ पे भी आपको काइंड ऑफ मार्केट ने एक चीज बनाने की कोशिश करी है। यहाँ पे मार्केट ने एक बेहतरीन सा सपोर्ट दिखाया, यहाँ पे मार्केट इस ट्रेंड लाइन को फॉलो करता हुआ रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा था, तो यहाँ पे भी सीधे सीधे आपको ब्रेकडाउन देखने को मिला है और इस वाली कैंडल ने आपको साफ साफ 45,000 का भी ब्रेकडाउन दिया है, प्रीवियस डे क्लोजिंग से भी नीचे रहा है। लेकिन इस तरह के कंफ्यूजिंग ट्रेड मैं तो अवॉइड करता हूँ, हालाँकि यहाँ पे भी एक अपॉर्चुनिटी बनी है, लेकिन इस तरह के ट्रेड को अवॉइड करने में ही समझदारी होती है। अगर आप इस मोमेंटम को पकड़ चुके हैं तो आप शांति से बैठे रहो, या तो मार्केट ट्रेडिंग डे लो को निकाले। हालांकि यहाँ पे भी आपको एक बेहतरीन सा मोमेंटम मार्केट में देखने को मिला है, लेकिन कहीं ना कहीं मार्केट वोलेटाइल होता हुआ आपको दिखाई दे रहा है कि भाई पहले एक मोमेंटम दिखाया, फिर नेगेटिव मोमेंटम दिखाने की कोशिश कर रहा है, इस तरह की आपको एक रेंज में ले जाने की कोशिश कर रहा है। तो बेहतर ये रहता अगर इस ट्रेड में जाते भी कोई जाना सोच भी रहा था या कोई गया भी होगा तो आप हाफ क्वांटिटी में काम करते हो ज़्यादा बेहतर रहता। समझ में आ गया, क्लियर हो गया। आइए अब मैं आपको सीधा लेके चलता हूँ वन डे के टाइम फ्रेम पे। वन डे के टाइम फ्रेम पे भी कुछ चीज़ें यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं। अगर कल भी आपको पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला तो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन आपको ये दिखाई दे रहा है वन डे के टाइम फ्रेम पे, ठीक है। उससे पहले आपके लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस यहाँ पे हो सकता है जहां से आज आपको रिवर्सल देखने को मिला। क्यों मैं कह रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे आप इस वाली कैंडल पे फोकस करो, इस वाली कैंडल पे, इस वाली कैंडल की डे लोज इस जोन में है और ये मैंने वीडियो की शुरुआत में ही आपको 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे भी दिखाया है। दिखाया है कि नहीं दिखाया था ना वहां पे भी, मैं फिर से दिखाऊंगा, बेफिक्र रहिए, हम वहां पे फिर से चलेंगे। चलो पहले उसी का डिस्कशन कर लेते हैं, आपको क्लियरिटी थोड़ी सी और हो जाएगी, क्योंकि जब बात में बात आ जाती है तो चीज़ें और क्लियर हो जाती है। इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या क्या रह सकती है भाई, ये वाला जोन रह सकता है, क्या है आपका यहाँ पे प्रीवियस डे हाई है, ये वाला जोन इंपॉर्टेंट रह सकता है। यहाँ पे क्या है, प्रीवियस डे क्लोजिंग है, ये वाला जोन इंपॉर्टेंट रह सकता है। यहाँ पे क्या है आपके लिए, प्रीवियस डे लो है। और कुछ आपको इंपॉर्टेंट यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि नहीं, मुझे दिखाई दे रहा है। क्या है ये वाला, ये वाला क्या है, 45,000 का एक राउंड लेवल। समझ में आ गया कि नहीं। अब इस वाले जोन में सिर्फ एक ही खास बात नहीं है कि यहाँ पे प्रीवियस डे हाई है, यहाँ पे और भी खास बातें हैं। जैसे कि वीडियो की शुरुआत में ही डिस्कस किया गया था कि इस वाले जोन में 18 का भी डे लो है, दो दो बार मार्केट ने यहाँ पे सपोर्ट बनाने की कोशिश करी है। 19 का भी डे लो है, मार्केट ने सपोर्ट लिया है। 20 का भी डे लो है और 23 को भी मार्केट ने इसकी रेस्पेक्ट की थी, ब्रेकडाउन देने के बाद यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह भी एक्ट किया और आज भी 24 को मार्केट आपको यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता हुआ साफ-साफ दिखाई दे रहा है। तो यानी कि अगर मार्केट में फ्लैट ओपन होके पॉजिटिव मोमेंटम आता है तो पहला रेजिस्टेंस जोन आपके लिए यही बनता है। अब यहाँ पे दो चीजें हो जाएगी आपकी। पहली चीज, अगर पॉजिटिव हुआ मार्केट, कहीं ना कहीं आप देखेंगे 45,000 का मार्केट ने ब्रेकआउट दे दिया है, तो इसका मतलब इसके ऊपर प्राइस सस्टेन करने की कोशिश कर रहे हैं मार्केट, अगर पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है। दूसरी चीज, प्रीवियस डे क्लोजिंग से ऊपर है तो नजदीकी रेजिस्टेंस एक तो आपके लिए प्रीवियस डे हाई हो गया और ये वाला रेजिस्टेंस जोन हो गया। अगर मार्केट इसे सीधे ही निकाल देता है तो एक तो आपको स्टॉप लॉस प्लेस करने की जगह मिल जाएगी, आप अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करेंगे और पूरे मोमेंटम को कैप्चर करने की कोशिश कर सकते हैं। लेकिन अगर मार्केट इसे सीधे नहीं निकाल रहा, इससे नीचे टाइम स्पेंड करना शुरू कर देता है, इस तरह की सिचुएशन पे आपको अपनी पोजीशन से एग्जिट करने में ही समझदारी रहती है, क्योंकि वो आपका प्रीमियम डिके करेगी, बाकी और कुछ नहीं करने का। क्योंकि अगर मार्केट यहाँ पे टाइम स्पेंड कर रहा है तो वो यहाँ पे किसी भी तरह का पैटर्न क्रिएट करेगा, चाहे बुलिश पैटर्न क्रिएट करे या बियरिश पैटर्न क्रिएट करे, उस बेस पे आप अपना अगला डिसीजन लेंगे। अगर मार्केट ने ब्रेकआउट दिया तो फिर से आपको एंट्री करने का मौका देगा, या फिर अगर ब्रेकडाउन दिया तो तब भी आपको एंट्री करने का मौका मिलेगा। उस सिचुएशन पे देखो अगर ब्रेकआउट मिला तो आपके लिए जो इंपॉर्टेंट चीजें देखो ये वाला जोन ही आपके लिए इंपॉर्टेंट निकलने की पॉसिबिलिटी है। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ? क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे 18 का भी डे हाई है, 19 का भी डे हाई है, 20 का भी डे हाई है, 23 को भी मार्केट ने इसकी रेस्पेक्ट की थी। तो अगला जो इंपॉर्टेंट रजिस्टर सिर्फ इतना ही नहीं, 17 का भी डे क्लोजिंग और डे लो आपको इसी जोन में दिखाई देगा। तो अगला इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस आपके लिए यहाँ पे होने की पॉसिबिलिटीज हो सकती है। लेकिन अगर मार्केट ब्रेकडाउन देके चलता है तो प्रीवियस डे क्लोजिंग और साथ के साथ 45,000 यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेंगे। इनका आपको ब्रेकडाउन मिल गया तो प्रीवियस डे लो काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट आपके लिए रह सकता है। वहीं पे अगर मार्केट फ्लैट ओपन हो गया, आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है इस वाले सिचुएशन पे, इस वाले सिचुएशन पे अगर मार्केट प्रीवियस डे क्लोजिंग से नीचे चल रहा है तो आप 45,000 का ब्रेकडाउन होने देंगे, नेगेटिव साइड तुरंत नहीं बैठेंगे, ब्रेकडाउन होने के देने के बाद प्रॉपर प्राइस सस्टेन करने देंगे और फॉलोअर कैंडल का इंतजार करेंगे। अगर फॉलोअर कैंडल मिलती है तो इस सिचुएशन पे जो आपके लिए सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज बन सकती है वो प्रीवियस डे लो आपके लिए एक सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज बनती हुई दिखाई दे सकती है। वहीं पे अगर मार्केट आपको गैप अप ओपनिंग देता है, दोस्तों गैप अप ओपनिंग का डिस्कशन करने से पहले मैं आपको बता दूं, ये आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है, ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग देता है तो इस वाली सिचुएशन पे आप तब भी फोकस अपने प्रीवियस डे हाई पे ही रखेंगे, क्योंकि एक तो प्रीवियस डे हाई है इस जोन में, दूसरा ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस भी है। क्यों इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, वीडियो की शुरुआत से ही मैं आपको समझाते हुए आ रहा हूं। इससे कितनी दूर या कितनी नजदीक मार्केट गैप अप ओपन हो रहा है। अगर मार्केट इसी के आसपास आपको गैप अप ओपन होता हुआ दिखाई दिया और मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दिया, कुछ टाइम स्पेंड करके 3-4 कैंडल बना के मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दिया, तो उस वाली सिचुएशन पे आप क्या देखेंगे, आपको पॉजिटिव साइड अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। लेकिन हाफ क्वांटिटी में काम करना है, क्योंकि गैप अप ओपनिंग के दौरान मार्केट एक काफी बड़ा मोमेंटम आपको दे चुका होगा। लेकिन अगर मार्केट ने कहीं ना कहीं अपने पे जो ये स्विंग बना रखा है मार्केट ने, इसी के आसपास गैप अप ओपन होता है, ब्रेकआउट देके चलता है, तो तब भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस यही रहने वाला है। ठीक है, अगर मार्केट ने गैप अप ओपन हुआ, एक बात और समझ लो, अगर मार्केट गैप अप ओपन हुआ और कहीं ना कहीं अपने ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन दे देता है, कि गैप अप ओपन होने के बाद नेगेटिव होना शुरू हो जाता है, तो नेगेटिव साइड मत बैठना।
कब तक नहीं बैठना, जब तक कि मार्केट 45,000 का ब्रेकडाउन नहीं दे देता। इस बीच आप स्कैल्पिंग करना चाहते हैं तो वो अपॉर्चुनिटीज आप अपने लिए ढूंढ सकते हैं, नहीं तो दूर ही रहने में बेनिफिट रहेगा। वहीं पे अगर मार्केट आपको गैप डाउन ओपनिंग देता है, दोस्तों मैं आपको एक जानकारी और दे दूं, फिलहाल सभी कोर्सेज पे 50% ऑफ चल रहा है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। अगर आप trending days strategies, reversal days strategies या फिर साइडवेज मार्केट स्ट्रेटेजीज को समझना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। फिलहाल 50% का ऑफ चल रहा है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे गैप डाउन ओपनिंग मिली तो गैप डाउन ओपनिंग में आप 45,000 पे ही फोकस करेंगे। अगर मार्केट इसी के आसपास gap up open, gap down open होकर थोड़ा बहुत ऊपर या नीचे ब्रेकडाउन देता है तो आपके लिए सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज प्रीवियस डे लो ही है। लेकिन अगर सपोर्ट लेने की कोशिश करता है तो प्रीवियस डे क्लोजिंग से उसे ऊपर निकलने देना, तब तक पॉजिटिव साइड मत जाना। और अगर ऊपर गया ब्रेकआउट देखे तो प्रीवियस डे हाई आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहेगा। एक तो प्रीवियस डे हाई के हिसाब से भी और दूसरा प्राइस एक्शन के हिसाब से भी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहने वाला है। दोस्तों वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके बताना एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, नए हो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना, जिससे आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.